पहले देखा गया था कि तोशु राखी को धोखा देकर किंजल को पेंटहाउस में शिफ्ट करने के लिए मनाने की कोशिश कर रहा है। राखी, तोशु और किंजल एक साथ डिनर करने जाते नजर आएंगे, जहां राखी फिर से किंजल को अपना फैसला बदलने के लिए मजबूर करने की कोशिश करेगी। इसके अलावा किंजल ने उसे मना कर दिया कि वह शिफ्ट नहीं होगी क्योंकि उसके परिवार को भी उसकी जरूरत है और वह उन्हें अकेला नहीं छोड़ेगी। जल्द ही तोशु को एहसास होगा कि किंजल सही कह रही है। इसके बाद तोशु बेहद बीमार हो जाएगा। परितोष को अनुपमा और उसके परिवार की याद आने लगेगी। दूसरी ओर तोशु के स्वास्थ्य के बारे में जानकर अनुपमा सब कुछ छोड़कर उसकी देखभाल करने आती है। तोशु को आखिरकार परिवार के महत्व का एहसास होता है और वह अनुपमा से अपने व्यवहार के लिए माफी मांगता है। राखी की योजना फ्लॉप हो जाती है क्योंकि तोशु अपने परिवार के साथ रहने का फैसला करता है और किंजल को अपना खेद व्यक्त करता है। आने वाले एपिसोड में दर्शकों को अनुपमा और वनराज के जीवन में बड़ा ड्रामा देखने को मिलेगा। अनुपमा की मदद से वनराज को बड़ा ऑर्डर मिलता नजर आएगा। वह अनुपमा को उनके कैफे में मदद करने के लिए गले लगाएगा। दूसरी ओर काव्या वनराज और अनुपमा को करीब पाकर चिढ़ जाएगी। काव्या वनराज की यह कहते हुए आलोचना करेगी कि यह वही है जो वह चुपके से कर रहा है, जिससे उन दोनों के बीच बहुत बहस हो रही है। वनराज काव्या को समझाता है कि उसने उत्साह से ऐसा किया क्योंकि वह कैफे की सफलता से खुश था। हालांकि काव्या वनराज से कहती है कि वह अनुपमा नहीं है और वनराज को खोने के लिए चिंतित हो जाती है। आखिरकार काव्या को एहसास होने लगेगा कि उसने अनुपमा के साथ कितना बुरा व्यवहार किया क्योंकि वह अनुपमा और वनराज की दोस्ती से निपटती है।